हेलो दोस्तों, हम Chapter 7 पढ़ रहे थे। Chapter 7 की एक्सरसाइज चल रही थी 7.2। अब तक हमने दोस्तों इस एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 8 कंप्लीट कर लिए हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। आज क्वेश्चन नंबर हम नाइन्थ करेंगे। नाइन क्वेश्चन दोस्तों अपने पास गिवन है, बिंदुओं ए माइनस टू और टू और बी पॉइंट अपने पास टू और एट को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। ये दोस्तों अपने पास क्वेश्चन है। इसमें दोस्तों अपने पास क्या दिया हुआ है, अपने पास को दो पॉइंट है। ये दोस्तों अपने पास को दो पॉइंट है। ये पॉइंट अपने पास ए दे रखा है और ये बी। अब दोस्तों क्वेश्चन में बोल रखा है इसको बराबर चार भागों में इसको डिवाइड करता है, तो इसके चार बराबर भाग दोस्तों कितने होंगे, एक, एक यहाँ से दो और ये तीन, ये दोस्तों चार। ये जितना दोस्तों वही सेम ये है सबकी। अगर ये दो है, ये भी दो है, ये भी दो और ये भी दो, तो सभी में इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रखा दोस्तों इसको। और दोस्तों ये अपने पास जैसे पॉइंट ए हो गया, तो ये अपने पास बी, ये अपने पास सी, ये डी और ये अपने पास ई पॉइंट हो गया। हमें दोस्तों सी, डी और ई के निर्देशांक ज्ञात करने हैं। ये क्वेश्चन की लैंग्वेज है दोस्तों। इसके ए के अपने पास कोऑर्डिनेट दे रखे हैं निर्देशांक माइनस के टू और टू, और बी के निर्देशांक दे रखे हैं अपने पास टू और एट। अब दोस्तों डी पॉइंट अपने पास क्या है दोस्तों, ये इक्वल डिवाइड कर रहा है। तो दोस्तों इसके लिए हम क्या करें, एक तो सेक्शन फॉर्मूले से दोस्तों हम इसको सोल्व कर सकते हैं। जैसे सेक्शन फॉर्मूले में एक वन, इसको वन और वन और वन, ये वन रेशियो वन में डिवाइडेशन कर रहा है, तो यहाँ से सेक्शन फॉर्मूला से कर लेंगे। लेकिन सेक्शन फॉर्मूले से दोस्तों थोड़ा ये हार्ड होगा, तो इसलिए इजी बनाने के लिए इसमें क्या करेंगे, इसको मिड पॉइंट से सोल्व करेंगे, ये मध्य बिंदु से। अगर दोस्तों ये ए, ये दूरी और ये दूरी सेम है, क्योंकि चार बराबर भागों में डिवाइडेशन कर रहा है इसका, तो ये चार बराबर भागों में डिवाइडेशन कर रहा है, तो ये अपने पास क्या है, इसका मिड पॉइंट है। ये जितना है उतना ये है, तो ये मिड पॉइंट है अपने पास। तो इसको हमने मान लिया ये एक्स और वाई, इसके निर्देशांक कितने हैं, एक्स और वाई। और दोस्तों इसके लिए हमने फॉर्मूला देखा था मध्य बिंदु का, एक्स बराबर अपने पास यहाँ पे पहले लिख देते हैं प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार ए बी, ए बी का मध्य बिंदु, ए बी का मध्य बिंदु ए बी प्रश्न ए बी का मध्य बिंदु डी है, अतः डी के निर्देशांक डी के निर्देशांक क्या होंगे दोस्तों, अपने पास फॉर्मूला होगा यहाँ से मध्य बिंदु के लिए x is equal to x one plus x two divide में टू, वाई के लिए अपने पास होगा y one plus y two और डिवाइड में अपने पास हो जाएगा टू। ये दोस्तों अपने मध्य बिंदु का फॉर्मूला आ गया। अब x के निर्देशांक निकालने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, ये एक्स वन है अपने पास और ये एक्स टू है, ये अपने पास एक्स वन, ये एक्स वन और ये वाई वन, ये ऐसे ही एक्स टू और ऐसे ही वाई टू। अब दोस्तों फॉर्मूले पुट करेंगे हम, x is equal to यहाँ से एक्स वन की वैल्यू यहाँ से माइनस के टू प्लस एक्स टू की वैल्यू अपने पास टू, डिवाइड में आ गया अपने पास टू, और वाई के निर्देशांक है यहाँ से वाई वन की वैल्यू अपने पास टू, वाई टू की वैल्यू यहाँ से अपने पास एट, डिवाइड में two. X is equal to minus two और प्लस के टू जीरो, डिवाइड में आएगा अपने पास टू, और यहाँ से y is equal to eight और टू अपने पास टेन अपॉन टू। तो दोस्तों अपने पास जीरो ऊपर नीचे टू है, अगर ऊपर कोई भी संख्या के नीचे डिवाइडेशन हो रहा है किसी भी संख्या का ऊपर जीरो है तो वो दोस्तों अपने पास क्या हो जाता है जीरो, और दोस्तों अगर नीचे जीरो हो तो वो अपने पास हो जाता है इनफाइनाइट। तो दोस्तों x is equal to अपने पास ये हो गया जीरो, और यहाँ से y is equal to अपने पास क्या हो गया टू की टेबल से कैंसिल तो फाइव। तो दोस्तों अपने पास कोऑर्डिनेट डी के जो कोऑर्डिनेट आए वो अपने पास क्या हैं, अतः डी के निर्देशांक निर्देशांक होंगे जीरो और फाइव। अब दोस्तों अपने पास क्या हो गया, जैसे इस डी के अपने पास निर्देशांक आ गए जीरो और फाइव। अब दोस्तों ये जो दूरी है और ये दूरी है वो भी तो सेम है, तो यहाँ भी अपने पास मध्य बिंदु का फॉर्मूला लग जाएगा और यहाँ भी दोस्तों अपने पास मध्य बिंदु का फॉर्मूला लग जाएगा, क्योंकि ये दूरी और ये दूरी भी सेम है। तो यहाँ पर मध्य बिंदु का फॉर्मूला लगेगा, मिड पॉइंट का फॉर्मूला, और यहाँ भी मिड पॉइंट का फॉर्मूला लगेगा। सेम यही प्रोसेस से करना है। चलो आगे सोल्व करते हैं। अब दोस्तों बिंदु सी के लिए हम निर्देशांक याद करेंगे। इसमें दोस्तों अपने पास पहले हमने ए और बी के लिए निर्देशांक निकाले थे, ए बी से डी के निर्देशांक। अब निकालेंगे ए और डी से सी के निर्देशांक। तो अपने पास ए और डी का, ए डी का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु सी है, अतः सी के निर्देशांक क्या होंगे दोस्तों अपने पास। इसके लिए वही दोस्तों सेम फॉर्मूला, पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं अलग से। ये अपने पास हो गए यहाँ से ए और ये अपने पास हो गए डी। ये अपने पास दोस्तों सी पॉइंट, इसके निर्देशांक दे रखे अपने को टू और टू, इसके अपने को दे रखे हैं जीरो और फाइव जो अभी हमने फाइंड आउट किए थे। ये दोस्तों अपने पास अब यहाँ से फॉर्मूला वही same x is equal to, अब दोस्तों ये एक्स और वाई मान लेते हैं इसको, तो x is equal to x one plus x two divide में अपने पास टू, ऐसे ही y is equal to y one plus y two divide में यहाँ से टू। अब दोस्तों इसके कोऑर्डिनेट निकालेंगे तो क्या आएगा, x is equal to x one, x one है यहाँ पे दोस्तों अपने पास माइनस के टू प्लस एक्स टू की वैल्यू यहाँ से अपने पास दोस्तों जीरो डिवाइड में अपने पास टू। ऐसे y के लिए अपने पास वाई वन अपने पास टू, वाई टू की वैल्यू अपने पास फाइव और डिवाइड में अपने पास two. X is equal to दोस्तों माइनस के टू और जीरो अपने पास माइनस के टू डिवाइड में अपने पास टू। यहाँ से y is equal to अपने पास टू और फाइव, यहाँ से अपने पास सेवन और डिवाइड बाई टू। तो दोस्तों ये इससे कैंसिल, टू के टेबल से तो माइनस वन आ जाएगा। तो x is equal to अपने पास आया माइनस के वन और y is equal to अपने पास आया सेवन डिवाइड बाई टू। तो अपने पास दोस्तों ए डी जो सी के निर्देशांक वो क्या है अपने पास माइनस के वन और सेवन डिवाइड बाई टू, ये निर्देशांक आए दोस्तों अपने पास। अब निर्देशांक अपने को दोस्तों ये सेकंड आंसर इसका सी के निर्देशांक निकाल लिए। अब दोस्तों ई के लिए निर्देशांक निकालने अपने को, तो ई के लिए क्या करेंगे दोस्तों वही सेम इसका डायग्राम बना लेते हैं पहले। डी पॉइंट अपने पास यहाँ से डी और ये बी और ई पॉइंट अपने पास यहाँ है। इसके निर्देशांक दे रखे हैं अपने को जीरो और फाइव, इसके निर्देशांक अपने को दे रखे हैं टू और एट कोऑर्डिनेट। तो इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, वही मिड फॉर्मूला लगाएंगे। तो एक्स इज इक्वल टू या लिख देते हैं पहले डी बी, डी बी का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु ई है, अतः ई के निर्देशांक, ई के निर्देशांक क्या होंगे दोस्तों, formula same x is equal to x one plus x two divide में टू और y is equal to y one plus y two divide by two. अब दोस्तों x is equal to x one की वैल्यू दोस्तों यहाँ से क्या है अपने पास जीरो, एक्स टू की वैल्यू अपने पास यहाँ से टू डिवाइड बाई टू, ऐसे y के कोऑर्डिनेट वाई वन की वैल्यू अपने पास फाइव और वाई टू की वैल्यू अपने पास यहाँ से एट डिवाइड बाई टू।
अब दोस्तों इसे सोल्व करेंगे। ये अपने पास x is equal to zero two अपने पास हो गया टू डिवाइड बाई टू और y is equal to यहाँ से फाइव और एट हो गया अपने पास थर्टीन डिवाइड बाई टू। तो x is equal to यहाँ से कैंसिल हो गई, टू के टेबल से वन आ गया और यहाँ से y is equal to thirteen divide by two. तो दोस्तों d के जो निर्देशांक होंगे यहाँ से, सॉरी दोस्तों ई के निर्देशांक होंगे वो क्या होंगे, वन और थर्टीन डिवाइड बाई टू। ये दोस्तों इसका थर्ड आंसर, ये दोस्तों इसका फाइनल आंसर आ गया। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है तो दोस्तों कमेंट कीजिए। थैंक यू दोस्तों।